देखिए, पिछली वीडियो में हमने आ, कुछ सिद्धांत किए थे बुद्धि के। पाँच सिद्धांत आपके हो चुके हैं। छठवें सिद्धांत से, जो कि आपका प्रतिदर्श सिद्धांत या सैंपल थ्योरी है, उसके जो आपका थॉमसन ने दिया है, इससे आप आज स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये सभी वीडियोस होने के बाद मैं एक कॉम्बो वीडियो दे दूँगा जिसमें आपके पूरे सिद्धांत कवर हो जाएँगे। ओके, देखिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। प्रतिदर्श सिद्धांत छठवां सिद्धांत है। छठा सिद्धांत है प्रतिदर्श प्रतिदर्श सिद्धांत यानी सैंपल थ्योरी। ये सैंपल थ्योरी दी किसने थी? थॉमसन ने दी थी, जो कि एक मनोवैज्ञानिक रहे हैं। थॉमसन नामक मनोवैज्ञानिक ने प्रतिदर्श सिद्धांत दिया था। इन्होंने कहा था सैंपल थ्योरी। सैंपल क्या होता है? आपने कई बार कई लोगों से सुना होगा कि किसी चीज का सैंपल ले लो, यानी आप डेयरी पर गए और आपको पनीर खरीदना है, बहुत ज़्यादा पनीर खरीदना है, तो आप उसका क्या करोगे? पहले सैंपल देखोगे ये अच्छा है या नहीं है। थॉमसन ने बताया कि प्रत्येक व्यक्ति में सभी मानसिक योग्यताओं का थोड़ा-थोड़ा समूह पाया जाता है। प्रत्येक व्यक्ति में सभी मानसिक योग्यताओं का थोड़ा थोड़ा समूह पाया जाता है। मान लीजिए ये कोई व्यक्ति है, इस व्यक्ति में थोड़ा पढ़ भी लेता है, थोड़ा डांस भी कर लेता है, थोड़ा सिंगिंग भी कर लेता है और ड्राइविंग भी कर लेता है। एग्जाम्पल के तौर पर है ये आपका, ये आपका एक व्यक्ति है जो कि पढ़ना, डांस करना और नृत्य करना और ड्राइविंग करना ये जानता है। तो इसमें थोड़ी-थोड़ी योग्यता, सभी मानसिक योग्यताएँ मौजूद हैं। इसी सिद्धांत पर थॉमसन ने प्रतिदर्श सिद्धांत यानी सैंपल थ्योरी दी थी। क्लियर हो गया? कोई दिक्कत? अगर कोई प्रॉब्लम आपको आती है कहीं भी समझने में तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बता सकते हैं कि सर हमको ये प्रॉब्लम आ रही है। देखिए नेक्स्ट सिद्धांत है आपका सातवां सिद्धांत, क्रमिक महत्व का सिद्धांत या पदानुक्रम सिद्धांत।
देख, नाम पढ़ने से क्या मालूम हो रहा है? क्रमिक महत्व, क्रम से लगे हुए चीजों के महत्व का सिद्धांत क्या है कि ये पदानुक्रम सिद्धांत, इसे हम पदानुक्रम सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। वर्ट एवं वर्मन महोदय, वर्ट एवं वर्णन हुए हैं, ये मनोवैज्ञानिक हैं आपके, जिन्होंने क्रमिक महत्व का सिद्धांत या पदानुक्रम सिद्धांत दिया था। इन्होंने स्पीयरमैन के जी फैक्टर को समर्थन दिया था। इन्होंने स्पीयरमैन के जी फैक्टर, जी फैक्टर यानी सामान्य योग्यता, इन्होंने सामान्य योग्यता को उच्च स्थान पर रखा। इन्होंने सामान्य योग्यता को उच्च स्थान पर रखा। इन्होंने सामान्य योग्यता को उच्च स्थान पर रखा था। ये क्या कहते हैं कि बुद्धि एक जन्मजात योग्यता है। बर्ट एवं वर्णन क्या कहते हैं, इन्हें कभी-कभी बर्ट और बर्ट ऐसे भी लिखा जाता है। बुद्धि एक जन्मजात योग्यता है जिसमें वातावरण में विकास की अवस्थाओं के साथ बालक की बुद्धि का क्रमिक विकास होता है। क्रमिक विकास से मतलब है छोटा, सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ये क्रम हो गया आपका। देखिए, इन्होंने कहा है कि बुद्धि एक जन्मजात योग्यता है जिसमें वातावरण में विकास की अवस्थाओं के साथ बालक की बुद्धि का भी क्रमिक विकास होता है। क्रमिक विकास, छोटे से फिर बड़ा, फिर बड़ा, फिर बड़ा, फिर बड़ा, फिर और बड़ा, इस तरह से होता है क्रमिक विकास। इन्होंने सामान्य योग्यता स्पीयरमैन के जी फैक्टर को समर्थन दिया था। सामान्य योग्यताओं को इनने, ये जो वैज्ञानिक हुए वर्ट एवं वर्णन, इन्होंने उच्च स्थान पर रखा सामान्य योग्यताओं को। अब आपका नेक्स्ट सिद्धांत है आठवां सिद्धांत, यानी तरल व ठोस बुद्धि का सिद्धांत।
तरल और ठोस बुद्धि का सिद्धांत कैटल और हॉर्न नामक वैज्ञानिक ने दिया था। तरल और ठोस बुद्धि का सिद्धांत कैटल व हॉर्न नामक मनोवैज्ञानिक ने दिया था। इन्होंने दो चीज़ बताई, एक होती है तरल बुद्धि और एक होती है ठोस बुद्धि। तरल बुद्धि जो होती है वो जन्मजात होती है और ठोस बुद्धि जो होती है वो अर्जित होती है। इसी तरह से एक छोटा सा सिद्धांत है क ख ए बी का सिद्धांत। इसे क ख का सिद्धांत या ए बी का सिद्धांत भी कहा जाता है। क या ए जन्मजात होती है और ख या बी अर्जित होती है। अब मैं आपको इन जो हमने पढ़ा उसकी उससे क्वेश्चन किस तरह से बढ़ेंगे बने, बनेंगे उसके बारे में बताता हूँ। देखिए, अगर सी टेट की बात की जाए या यूपी टेट की बात की जाए तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें यह होता है, जो भी हमने पढ़ा है इसमें से क्वेश्चन इस तरह से बनेंगे। सी टेट यूपी टेट की बात की जाए तो सबसे पहला क्वेश्चन बनता है, प्रतिदर्श सिद्धांत या सैंपल थ्योरी किसने दी थी? तो आपको आ, अब तो पता चल गया होगा कि किसने दी थी, तो ये थॉमसन ने दी थी। थॉमसन नामक वैज्ञानिक हुए जिन्होंने प्रतिदर्श सिद्धांत या सैंपल थ्योरी दी थी। कुछ क्वेश्चन इस तरह से भी आ जाता है कि इसमें इस तरह लिखा होगा और इस तरह लगा होगा। प्रत्येक व्यक्ति में सभी मानसिक योग्यताओं का थोड़ा-थोड़ा समूह पाया जाता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन थॉमसन का है। थॉमसन एक वैज्ञानिक हुए थे, मनोवैज्ञानिक, जिन्होंने यह कथन दिया था। और एक और बात, प्रतिदर्श सिद्धांत आ सकता है, सैंपल थ्योरी हिंदी में भी लिखा आ सकता है इस तरह से, सैंपल थ्योरी, सैंपल सिद्धांत किसने दिया था, तो आपको ये ध्यान रखना है। सातवां सिद्धांत है क्रमिक महत्व का सिद्धांत या पदानुक्रम का सिद्धांत। दोनों में से किसी भी नाम से आपसे पूछ सकता है कि यह सिद्धांत किसने दिया था। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका यही हो जाता है कि यह सिद्धांत दिया किसने था, तो यह सिद्धांत बर्ट एवं वर्णन महोदय ने दिया था। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, स्पीयरमैन के जी फैक्टर का समर्थन किसने किया था? तो बर्ट एवं वर्णन ने किया था। एक और क्वेश्चन बन सकता है इसमें से, टिपिकल क्वेश्चन, स्पीयरमैन के जी फैक्टर को समर्थन देते समय सामान्य योग्यता को वर्ट एवं वर्णन महोदय ने किस स्थान पर रखा? तो ये उच्च स्थान पर रखा।
एक और क्वेश्चन बन सकता है, बुद्धि एक जन्मजात योग्यता है जिसमें वातावरण में विकास की अवस्थाओं के साथ बालक की बुद्धि का क्रमिक विकास होता है, यह कथन किसका है? तो वर्ट एवं वर्णन महोदय का है। ठीक है, नॉर्मली ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा, जा सकता है कि तरल व ठोस बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? तरल व ठोस बुद्धि का सिद्धांत कैटल व हॉर्न नामक वैज्ञानिक ने दिया था। इन्होंने दो तरह की बुद्धि बताई है, तरल बुद्धि और ठोस बुद्धि। तरल बुद्धि जन्मजात होती है और ठोस बुद्धि अर्जित की जाती है। एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, क ख का सिद्धांत, ए बी का सिद्धांत किसने दिया था? क या अ, ए का सिद्धांत जन्मजात होता है और ख या ब, बी का सिद्धांत अर्जित होता है। और ये दिया किसने था, किसने था ये आपको मैंने अभी नहीं बताया है। ये सिद्धांत आपको हैब नामक वैज्ञानिक ने दिया था। हैब, हैब नामक मनोवैज्ञानिक ने क ख ए बी का सिद्धांत दिया था। ओके, नेक्स्ट सिद्धांत है आपका बहुबुद्धि का सिद्धांत। बहुबुद्धि का सिद्धांत आपका गार्डनर महोदय ने दिया था। और आपको इस वीडियो से पहली वीडियो में बहुकारक सिद्धांत दिया था थार्नडाइक ने, वो पढ़ाया था, तो आप उसे भी देख लें और इसे भी देख लें। मैं यहीं पर आपको मेंशन कर देता हूं। देखिए, आपका नौवां सिद्धांत है बहुबुद्धि का सिद्धांत, जो कि गार्डनर नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में दिया था। इसमें दो सिद्धांत और जुड़े सन उन्नीस सौ अठानवे में और सन दो हज़ार ईस्वी में। आठवां सिद्धांत आपका सन उन्नीस सौ अठानवे ईस्वी में और नौवां सिद्धांत आपका दो हज़ार ईस्वी में जुड़ा था। बहुबुद्धि का सिद्धांत गार्डनर नामक वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक हुए, उन्होंने दिया था, गार्डनर नामक मनोवैज्ञानिक ने। इन्होंने बुद्धि मूल रूप से सात प्रकार की बुद्धि बताई थी। बुद्धि मूल रूप से सात प्रकार की होती है, जिसमें आठवां टाइप यानी प्रकृतिवादी बुद्धि और नौवां टाइप अस्तित्ववादी बुद्धि सन उन्नीस सौ अट्ठानवे एवं दो हज़ार ईस्वी में जुड़ी थी। इन्होंने बुद्धि के बारे में नौ टाइप दिए, ये क्लियर हो गया। और इसका नाम क्या है? बुद्धि, बहुबुद्धि का सिद्धांत। एक और सिद्धांत दिया था जो बहुकारक का सिद्धांत था। बहुकारक का सिद्धांत यहां लिख देता हूं, बहुकारक का सिद्धांत।
थॉर्नडाइक नामक वैज्ञानिक ने दिया था, जिसे आप पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखने में मज़ा आएगा। देखिए, इन्होंने सबसे पहली बुद्धि, ये क्लियर हो गया, बहुबुद्धि का सिद्धांत गार्डनर नामक मनोवैज्ञानिक ने सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में दिया था। बुद्धि मूल रूप से सात प्रकार की होती है। किसने बताया था? गार्डनर ने बताया था। आठवां प्रकार सन उन्नीस सौ अठानवे ईस्वी में जुड़ा और नौवां प्रकार सन 2000 ईस्वी में। इसमें एक और है, इससे मिलता जुलता बहुकारक सिद्धांत जो थॉर्नडाइक ने दिया था। बहुबुद्धि का सिद्धांत, बहुकारक का सिद्धांत। बुद्धि का सिद्धांत दिया था बहुबुद्धि का गार्डनर ने और बहुकारक का सिद्धांत दिया था थॉर्नडाइक ने। भाषाई बुद्धि, सबसे पहली बुद्धि इन्होंने बताई थी भाषाई बुद्धि। अच्छा, भाषाई बुद्धि किसमें ज्यादा होती है? कवि में, वकील में और शिक्षक में ये भाषाई बुद्धि होती है। आपका टीचर कोई भी हो उसमें भाषाई बुद्धि होगी। तो हालाँकि आपके सामने मैं भी एक उदाहरण हूं भाषाई बुद्धि का। कवि, वकील और शिक्षक, इस तरह इन, इन व्यक्तियों में भाषाई बुद्धि पाई जाती है। दूसरी बुद्धि होती है तार्किक गणितीय बुद्धि। गणितीय बुद्धि किस किसमें ज़्यादा होती है? वैज्ञानिक में, ऑब्वियसली बात है, और एक गणितज्ञ में ज़्यादातर होती है। तो तार्किक और गणितीय बुद्धि में आपको कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी बुद्धि होती है संगीतकारक, संगीतात्मक बुद्धि, जो निश्चित रूप से संगीतकार में पाई जाएगी। चौथी होती है स्थानिक बुद्धि, जो चित्रकार और मूर्तिकार में होती है। इन चित्रकार और मूर्तिकार में कौन सी बुद्धि पाई जाती है? स्थानिक बुद्धि। पांचवा टाइप है शारीरिक गतिक बुद्धि, यानी शरीर की गति से संबंधित बुद्धि, ये नर्तक में और खिलाड़ी में पाई जाती है। छठवां टाइप है अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि होती है राजनेता या चिकित्सक में। राजनेता के तौर पर मोदी जी को मान लीजिए या फिर किसी और अन्य नेता को मान लीजिए, अखिलेश यादव को मान लीजिए, योगी आदित्यनाथ को मान लीजिए, इन सभी नेताओं में अंतर्वैयक्तिक बुद्धि पाई जाती है। अंतरावैयक्तिक बुद्धि किसमें पाई जाती है? योगी और संत मुनि, इनमें पाई जाती है अंतरावैयक्तिक बुद्धि।
आठवां टाइप है प्रकृतिवादी बुद्धि। प्रकृतिवादी बुद्धि किसान, जीव व वैज्ञानिक, वनस्पति वैज्ञानिक में पाई जाती है। नौवां टाइप है अस्तित्ववादी बुद्धि, दार्शनिक में पाई जाती है और एक चिंतक जो विचारक होते हैं उनमें पाई जाती है अस्तित्ववादी बुद्धि। क्वेश्चन पर चर्चा करें तो इसमें बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? गार्डनर ने दिया था उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। बुद्धि मूल रूप से कितने प्रकार की बताई थी गार्डनर ने? तो सात प्रकार की बताई थी। आठवां प्रकार, इस तरह का क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा है, आगे संभावना है कि आठवां प्रकार गार्डनर ने कब दिया था? उन्नीस सौ अठानवे ईस्वी में। और नौवां प्रकार कब दिया था? 2000 ईस्वी में। ये आपको क्वेश्चन बहुकारक सिद्धांत थार्नडाइक ने दिया था। ये दोनों मिलते जुलते हैं ना, इसलिए ये कंफ्यूज करेगा एग्जाम में क्वेश्चन। तो कारक थार्नडाइक, कारक आपको क चमक रहा है, क क, इस तरह से याद कर लेना। थार्नडाइक के लास्ट में का है और इसमें कारक में पहले भी और आगे पीछे भी क क है, तो आपका ये कंफ्यूजन दूर हो गया। ओके, इसमें आपको ज़्यादा खास नहीं है, ये आपको नाम ध्यान रखने हैं, यहाँ तक आपको नाम ध्यान रहे हैं और स्पष्ट रूप से रहेंगे, और इन चार को आप याद कर लेना, अंतर्वैयक्तिक, अंतरावैयक्तिक, प्रकृतिवादी और अस्तित्ववादी बुद्धि। आगे आपका एक और टाइप रह गया है त्रिआयामी बुद्धि, यानी थ्री डायमेंशनल बुद्धि जो होती है, 3D theory के नाम से होती है वो। तो नेक्स्ट है आपका त्रिआयामी सिद्धांत, यानी 3D theory. सबसे पहली बात है, ये सिद्धांत दिया किसने था? गिलफोर्ड ने, सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। 3D theory यानी त्रिआयामी सिद्धांत गिलफोर्ड नामक मनोवैज्ञानिक ने दिया था। इन्होंने तीन बात बताई इस सिद्धांत के अंतर्गत। तीन चीजें होती हैं, विषय वस्तु यानी कंटेंट, और संक्रिया या प्रक्रिया यानी कि ऑपरेशन, उत्पाद परिणाम यानी प्रोडक्ट। इसे आप इस तरह से याद कर सकते हैं, C O P, COPE. Content C से, ओ से ऑपरेशन, पी से प्रोडक्ट। इसमें इन्होंने बताया क्या था कि समस्या समाधान के लिए जिस सामग्री की आवश्यकता होती है उसे हम विषय वस्तु या कंटेंट कहते हैं। ये विषय वस्तु के अंतर्गत बताया था। दूसरा बताया था संक्रिया या प्रक्रिया, ऑपरेशन। समस्या समाधान के लिए व्यक्ति जिस मानसिक प्रक्रिया से, प्रोसेस से गुजरता है उसे हम संक्रिया या प्रक्रिया कहते हैं। तीसरा बताया था उत्पाद परिणाम, प्रोडक्ट। समस्या समाधान के लिए जिस रूप में सूचनाएँ प्राप्त होती हैं उसे हम प्रोडक्ट या उत्पाद कहते हैं। बुद्धि के सिद्धांत के अंतर्गत उन्नीस सौ सड़सठ में इन्होंने डिब्बे के आकार का एक मॉडल प्रस्तुत किया जिसे बुद्धि संरचना मॉडल कहते हैं। ओके, किसने दिया था? ये गिलफोर्ड ने दिया था। इस तरह के क्वेश्चन आपके पूछे नहीं जाते हैं, ज्यादातर पूछा जाता है कि 3D theory यानी त्रिआयामी सिद्धांत किसने दिया था, तो आपको ये याद रखना है गिलफोर्ड उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। ओके, और बाकी ये तीन चीज याद रखनी है, कोप से C O P, content operation product. मैं समझता हूं आपको आ, समझ आ गया होगा। आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। नेक्स्ट क्लास आपकी संवेगात्मक बुद्धि की होगी, जिसे हम कहते हैं इमोशनल intelligence, ई आई। ओके, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए। अब आप बुद्धि टॉपिक की आप प्रैक्टिस कीजिए। Okay, thank you.